और आपकी ज़ुबानी जानना चाहेंगे।
ओ बॉलीवुड का पहला कदम। <clears throat> मैं दिल्ली में परफॉर्म कर रही थी तो सतीश कौशिक जी ने मुझे सुना था लाइव गाते हुए तो बोल रहे थे ये वॉइस इंडस्ट्री में नहीं है, मैं डेफिनेटली यूज़ करूँगा अपनी फ़िल्म में। तो मैंने कहा ऐसे लोग बहुत लोग बोलते रहते हैं। तो उसके बाद एक दो महीने बाद उनका कॉल आया कि उनकी फ़िल्म एक कोई वादा आ रही है और उसमें उनको मेरा कुछ चाहिए। तो then I sang for his film Vaada, जिसमें एक कलाम था, ज़िंदगी को संवार दे मौला। बहुत प्यारा कलाम था वो, मैं गुनगुना के सुनाती हूँ। ज़िंदगी को सवार दे मौला, हुस्न इसका निखार दे निखार दे मौला, ज़िंदगी को सवार दे मौला। वो उस सॉन्ग की रिकॉर्डिंग के लिए जब मैं बॉम्बे आई थी दिल्ली से, मैं उस, मुझे बहुत क्रेज़ था कि मैं भट्ट साहब से मिलूँ, महेश भट्ट साहब से, क्योंकि उनका म्यूज़िक बहुत अच्छा होता है। मैं उनसे मिली भट्ट साहब से, तो उन्होंने भी कहा कि तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी है और हम अपनी आने वाली फ़िल्म में ज़रूर यूज़ करेंगे। उसके बाद मैं बॉम्बे शिफ्ट हो गई थी तब तक, और फिल्म गैंगस्टर आई थी, उसमें मुझे उन्होंने एक बेहतरीन सॉन्ग गाने को दिया, अ, मुझे मत रोको, मुझे यार के घर जाने दो, मैं हूँ परवाना, मुझे शम्मा पे मर जाने दो। It's beautiful, और सबसे अच्छी चीज़ बहुत सोलफुल था, और लकीली मुझे सारे सूफियाना रंग के ही गाने गाने को मिले, तो it's a great. And और उस सॉन्ग को स्टारडस्ट के लिए नॉमिनेट किया गया था, एंड और best sad song of the year उसको चुना गया था। तो एक बहुत अच्छी हमारी शुरुआत रही। And after that I did one film, N Chandra ji की एक फिल्म आई थी वाया माई, उसमें मैंने तीन सॉन्ग्स कंपोज किए थे। लकीली वो तीनों सॉन्ग बहुत अच्छे अच्छे बने थे, तीनों ही सॉन्ग्स। एंड आफ्टर that एक तारा आ, हुआ, और लोगों को ऐसा पता है कि शायद एक तारा is the first song, मेरी एंट्री उससे हुई है लोगों की नज़र में, लेकिन उससे पहले भी मैं काफ़ी काम कर चुकी थी, लाइव शोज़ कर रही थी, परफॉर्मेंसेस चल रही थी वर्ल्ड वाइड, तो सारा सिलसिला जारी था, लेकिन एक तारा से लोगों की नज़र में आया। एंड आफ्टर एक तारा आई सैंग मोरा पिया मोसे बोलत नाही, फिल्म राजनीति का, वो भी बहुत प्यारा कलाम। प्रकाश झा साहब की ही रिक्वेस्ट थी कि वो मेरी वॉइस रखना चाहते थे फिल्म में, और उन्होंने मुझे एक बेहतरीन कलाम गाने का मौका दिया। एंड बस इस तरीके से सिलसिला चल रहा है। और अभी लेटेस्ट My friend Pinto जो फ़िल्म आ रही है उसमें संजय लीला भंसाली जी जो खुद एक बेहतरीन डायरेक्टर हैं और म्यूज़िक कंपोज़र भी हैं, एक उनकी गुजारिश के सॉन्ग्स बहुत अच्छे थे। उन्होंने मेरा एक सॉन्ग, मेरी अपनी composition as it is without any change उन्होंने लिया और बहुत बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग है वो और उसकी दो लाइन सुनाती हूँ मैं। हम्म, उसको गाया कोई एक्स फैक्टर के किसी बच्चे ने गाया है because film की सिचुएशन उस तरीके से थी और बट it's my composition. क्यों दिल में यार रहता है, क्यों दिल में प्यार रहता है, मेरी जान जा न जाने क्यों दिल बेकरार रहता है, मिलता नहीं है जो, मिलता नहीं है जो, उसका क्यों इंतज़ार रहता है, क्यों इंतज़ार रहता है, क्यों इंतज़ार रहता है।
मैम कोक के साथ भी आपने एमटीवी का जो शो है।